Vastu Tips, क्या आप भी हो जाते हैं बार बार बीमार? भूल कर भी न करें ये गलतियां, बिगड़ सकती है आर्थिक स्थिति, तो जरूर करें ये उपाय। माना जाता है कि घर का खराब वास्तु हमारे जीवन पर कई तरह से असर डालता है। धन की हानि, घर में कलेश, बीमारी आदि का इससे संबंध कहा जाता है। कई बार होता है कि घर का कोई सदस्य बार बार बीमार पड़ रहा हो। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर घर की उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा बंद हो या फिर दक्षिण पश्चिम दिशा खुली हो तो तो इससे धन के साथ साथ स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आती हैं। अगर आपके घर की दक्षिण दिशा में दोष हो तो आपको अपने पितरों का स्मरण करना चाहिए। इससे आपको उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। जब भी रसोई में खाना बनाया जाता है तो आपको सही दिशा में मुंह रखना बेहद जरूरी होता है। अगर आप खाना बनाते समय मुंह दक्षिण दिशा में रखते हैं तो आपको कमर दर्द, जोड़ों में दर्द जैसी समस्याएं झेलनी पड़ती हैं। ऐसे में कोशिश करें कि खाना पकाते समय मुख पूर्व दिशा में हो। घर में उत्तर पूर्व स्थान को बेहद ही शुभ माना जाता है। अगर इस दिशा में कोई शौचालय या सीढ़ियां बनाता है तो इससे दोष आता है। इससे मानसिक तनाव हो सकता है। घर के ईशान कोण हिस्से में देवस्थान बनाएं या हल्का सामान रखें, यह शुभ होता है। घर में केवल वही दवाइयां रखें जो जरूरी हों। अगर अनावश्यक दवाइयां आपने अपने पास रखी हैं तो यह दोष का कारण बनती हैं और इससे स्वास्थ्य पर खराब असर पड़ता है। अगर बीमारियों के चलते व्यक्ति का शरीर कमजोर हो गया है तो उसे लाल रंग का कपड़ा, जो कि ऊर्जा का प्रतीक है, रखना चाहिए। साथ ही हनुमान चालीसा का पाठ भी करना चाहिए।